Hi everybody, very warm welcome to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra and I hope you guys are doing fine. तो यार एक ऐसा टाइम था जब हमने देखा कि CUET के यूनिवर्सिटीज़ के लिस्ट में Banaras Hindu University नहीं है। सच में दिल की धड़कनें तो हमारी भी रुक गई थी, क्योंकि मेरे लिए भी यहाँ पर मेरा फेवरेट कोर्स जो हमेशा से रहा है वो है बी एल एल बी, और अगर इसका इंक्लूजन नहीं होता इस बार तो सच में बहुत बुरा लगता। बट क्योंकि अभी Banaras Hindu University यहाँ पर आ गया है तो चलिए देख लेते हैं कि कौन कौन से प्रोग्राम्स Banaras Hindu University ऑफर करने वाला है और उसकी eligibility criteria क्या क्या होगा। ऑलराइट, सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि बीए ऑनर्स आपको यहाँ पर सोशल साइंसेज में देखने को मिलेगा। तो डिग्री आपके लिए बीए ऑनर्स सोशल साइंसेज के अंदर है। यहाँ पर आपके लिए जो, you know domain general या ऑप्शनल लैंग्वेजेस जो मैप टू द प्रोग्राम्स है वो कौन कौन सी हैं। आपका लैंग्वेज टेस्ट है जो कि इंग्लिश है। इसके साथ में इंग्लिश के साथ में अगर आपको चाहिए कि इंग्लिश नहीं मेरे को एक और ऑप्शन चाहिए तो आप हिंदी भी आप हिंदी ऑप्ट कर सकते हो। इसके साथ में आपकी नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका जनरल टेस्ट। तो आपको इंग्लिश और जनरल टेस्ट पे यहाँ पर एकदम जम के ध्यान देना है। इसके बाद में eligibility for the programme, programme के लिए एलिजिबिलिटी देखेंगे। आपका, अ, टेन प्लस टू जो है वो क्लियर होना चाहिए। अच्छा, टेन प्लस टू में दैट मीन्स आपके क्लास ट्वेल्थ के अंदर पचास प्रतिशत मार्क्स तो होने ही होने चाहिए। अगर आप बीए मेजर इन इकोनॉमिक्स करना चाहते हैं तो आपके पास में मैथ्स होना चाहिए आपके हाई स्कूल एग्जामिनेशन में सब्जेक्ट। एज जो है वो 22 इयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फर्स्ट जुलाई 2024 एज ऑन अगर हम देखें तो 22 से ज़्यादा की उम्र आपकी नहीं होनी चाहिए। That means applicant should be born on और आफ्टर सेकेंड जुलाई 2002। तो एज बैरियर भी यहाँ पर डाल दिया है और इसके साथ में आपको बता दिया है कि क्या चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा, फिर आता है मेरा फेवरेट प्रोग्राम, और ये एक्चुअली एक बहुत अच्छा ऑप्शन है उन सारे बच्चों के लिए जिन्होंने हो सकता है दिसंबर में क्लैट दिया हो और वो लॉ एस्पिरेंट्स हैं, इंटीग्रेटेड कोर्स करना चाहते हैं, बी ए एल एल बी यानी यहाँ पर लॉ परस्यू करना चाहते हैं और पाँच साल के अंदर आपका लॉ यहाँ पे हो जा रहा है। पाँच साल में आपका लॉ कंप्लीट हो जाएगा Banaras Hindu University से। ये एक्चुअली बहुत अच्छा मौका है। आपको यहाँ पर लैंग्वेज टेस्ट देना पड़ेगा इंग्लिश या हिंदी का, आपको सब्जेक्ट टेस्ट देना पड़ेगा लीगल स्टडीज का, और आपको जनरल टेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आपका जो है applicants who has successfully completed और is appearing in senior secondary school, आप क्लास ट्वेल्थ में कंप्लीट कर चुके हो क्लास ट्वेल्थ या अपीयर कर रहे हो, दोनों चलेंगे। अच्छा, इसके साथ में आपको यहाँ पर यह भी बता दिया है कि अगर यूनिवर्सिटी आउटसाइड, अ, और और फ्रॉम सीनियर सेकेंडरी बोर्ड और इक्विवेलेंट, ये बता दिया कि आप, अ, स्टेट गवर्नमेंट से भी हो सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ये रिकॉग्नाइज्ड है।
ऑल राइट, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इसके साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि 50% वाला criteria यहाँ पर भी एप्लीकेबल है। फिर आते हैं हम बीए ऑनर्स आर्ट्स पे। तो बीए ऑनर्स आर्ट्स अगर आपको करनी है तो यहाँ पर भी आपका कुल मिलाकर criteria है इंग्लिश या हिंदी में से कोई भी लैंग्वेज टेस्ट ले लीजिए और जनरल टेस्ट आपको यहाँ पर देना होगा। अगेन यहाँ पर आप देख लेंगे 50% नंबर आपके ट्वेल्थ के अंदर कम से कम होने चाहिए। अगर आप इकोनॉमिक्स में बीए मेजर करना चाहते हैं इकोनॉमिक्स में, तो आपके पास में मैथ्स और स्टैट्स होनी चाहिए as one of the subjects आपका होना चाहिए हाई स्कूल एग्जामिनेशन में। और एज बैरियर आपके लिए यहाँ पर डाल दिया है, बाईस साल का एज का बैरियर यहाँ पे, बाईस साल से ज़्यादा की आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। अच्छा, यहाँ पर अगर हम देखते हैं हमारा ये बी ए एल एल बी वाला पाँच साल का जो पूरा कोर्स है, इसको अगर हम देखते हैं तो इसके अंदर हमारे पास में एज बैरियर नहीं है, ये चीज़ आप प्लीज़ नोट कीजिएगा। ऑल राइट, फिर आते हैं हम लोग बीकॉम ऑनर्स अगर आपको करने हैं या फिर बीकॉम ऑनर, बीकॉम ऑनर्स करने प्लेन या फिर बीकॉम ऑनर्स एफएमएम करना है, तो ऐसे में आपके पास में, क्योंकि ऑफ कोर्स यहाँ पर बैकग्राउंड आपका कॉमर्स का है, तो यहाँ पे आपके पास अकाउंटेंसी या बुक कीपिंग का आपको एग्जाम देना पड़ेगा और इसके साथ में आपके पास में बिजनेस स्टडीज भी होना चाहिए, दो सब्जेक्ट तो होने ही होने चाहिए और जनरल टेस्ट भी आपको देना ही पड़ेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इसके साथ में आपका क्लास ट्वेल्थ जो है वो commerce, economic, maths, computer science, finance, financial market management, ये सारे इनमें से कहीं ना कहीं होना चाहिए और 50% नंबर आपको यहाँ पर भी हासिल करने पड़ेंगे। 22 साल की उम्र का एज बैरियर यहाँ पर भी है। बीएससी करनी है, बीएससी ऑनर्स करनी है अगर एग्रीकल्चर में, तो एग्रीकल्चर में करने के लिए सब्जेक्ट टेस्ट, टेस्ट आपके कौन कौन से लग रहे हैं, केमिस्ट्री लगेगा, मैथ्स लगेगा, फिजिक्स लगेगा। अच्छा, या तो आप केमिस्ट्री, मैथ्स और फिजिक्स दे दीजिए, या फिर आप बायो, केमिस्ट्री और फिजिक्स दे दीजिए, या फिर आप एग्रीकल्चर, बायोलॉजी और केमिस्ट्री दे दीजिए। तो ये आपके पास में आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं। अच्छा, कैंडिडेट जो बीएससी ऑनर्स के लिए एलिजिबल होगा, आपको ध्यान रखना है उसके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या बायो होनी होनी चाहिए और क्लास ट्वेल्थ में उसके पचास परसेंट मार्क्स तो आने ही आने चाहिए मिनिमम। अच्छा, इसके साथ में यहाँ पर जो है एज क्या है, it should not be less than sixteen years, sixteen years से कम आपकी एज नहीं होनी चाहिए और पच्चीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो सिक्सटीन ईयर्स से कम की एज नहीं होगी, पच्चीस साल से ज़्यादा की एज नहीं होगी। अच्छा, बीएससी ऑनर्स बायोलॉजी की बात करें हम तो बीएससी ऑनर्स बायोलॉजी में आपको बायोलॉजी का सब्जेक्ट टेस्ट देना पड़ेगा, सब्जेक्ट टेस्ट देना पड़ेगा केमिस्ट्री का, सब्जेक्ट टेस्ट देना पड़ेगा फिजिक्स का। आपके पास क्लास ट्वेल्थ में पचास प्रतिशत नंबर होने ही होने चाहिए, ठीक है। बाईस साल की उम्र का यहाँ पर एज भी बैरियर है। बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स में करना है अगर आपको, तो केमिस्ट्री, मैथ्स और फिजिक्स का टेस्ट आपको देना पड़ेगा। सेम criteria यहाँ पर भी है। आपके पास में फिजिक्स, मैथ्स और या फिर chemistry, stats, geology, computer science, आप इनमें से ले सकते हैं और इनका एग्रीगेट जो है वो अगेन फिफ्टी परसेंट वाला आपको जोड़ना पड़ेगा।
बीटेक अगर आपको करना है डेयरी टेक्नोलॉजी में तो आपको केमिस्ट्री, मैथ्स और फिजिक्स लेना ही पड़ेगा। अगेन आपकी क्लास ट्वेल्थ के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या physics, chemistry, maths, bio with English होना चाहिए और इनका एग्रीगेट जो है वो पचास प्रतिशत होना चाहिए। बीटेक अगर आपको करना है फूड टेक्नोलॉजी में तो यहाँ पर केमिस्ट्री, मैथ्स और फिजिक्स आपको देना पड़ेगा। क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपके पास ये सब्जेक्ट्स होने चाहिए। ये भी आपको ध्यान रखना है कि पचास प्रतिशत मार्क्स आपके यहाँ पर भी स्कोर होने चाहिए। अगर आपको बैचलर्स वोकेशन में करनी है फैशन टेक्नोलॉजी और अपैरल डिजाइनिंग में तो आपको लैंग्वेज टेस्ट देना पड़ेगा और जनरल टेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, क्लास ट्वेल्थ के अंदर मिनिमम फिफ्टी परसेंट वाला criteria यहाँ पर भी है। अगर आपको बी वॉक करना है मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट के अंदर तो लैंग्वेज टेस्ट और आपको जनरल टेस्ट देना पड़ेगा, ऑलमोस्ट सेम criteria यहाँ पर भी रहेगा। अगर बी वॉक करना है फूड प्रोसेसिंग और मैनेजमेंट में तो आपको या तो आपको केमिस्ट्री, आपका मैथ्स या फिजिक्स टेस्ट देना पड़ेगा, या फिर आप बायो, केमिस्ट्री और फिजिक्स का टेस्ट दे सकते हो, या फिर आप एग्रीकल्चर, बायो और केमिस्ट्री का टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, अगेन आपके पास में फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट मिलाकर कम से कम होना ही चाहिए। B Voc in hospitality and tourism management, इसमें लैंग्वेज टेस्ट और जनरल टेस्ट आपको देना पड़ेगा, बाकी criteria सेम है। B Voc in medical lab technology, इसके अंदर भी आपको लैंग्वेज टेस्ट और सब्जेक्ट टेस्ट देना पड़ेगा, बाकी criteria ऑलमोस्ट सेम है। अच्छा, इसके अंदर आपको ये भी ध्यान रखना है, ये एज का जो है, बहुत बार ऐसा होता है कि आ, देखो सी यू ई टी अटेम्प्ट करने के लिए कोई एज का criteria नहीं है, बट यूनिवर्सिटी अपनी तरफ से एज का criteria डाल सकती है। तो आपको जो भी आप यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर रहे हैं, जो भी कोर्स आप सेलेक्ट कर रहे हैं, उसमें एलिजिबिलिटी ज़रूर एक बार चेक कर लेनी है। इसके बाद में अगर बी वॉक कर रहे हो रिटेल और लॉजिस्टिक मैनेजमेंट के अंदर तो लैंग्वेज टेस्ट और जनरल टेस्ट देना पड़ेगा, ऑलमोस्ट criteria सेम है। बी एफ ए करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे आपका एक सब्जेक्ट टेस्ट होना चाहिए फाइन आर्ट्स या विजुअल आर्ट्स में, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर नोट भी दिया हुआ है, final admission merit for these courses will have both C U E T U G plus practical examination conducted in B H U. ये चीज़ ध्यान रखनी है। अगर इन इस एग्जाम के अंदर आपको बैठना है तो आपका C U E T U G के स्कोर के साथ साथ प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन जो BHU में कंडक्ट होगा उन दोनों को कंबाइन किया जाएगा, तब जाकर आप इसमें बैठ पाओगे, ठीक है। यहाँ पर भी आपके पास में क्लास ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट तो होना ही चाहिए। तो प्रैक्टिकल टेस्ट देखो, यहाँ पर प्रैक्टिकल टेस्ट के बारे में कुछ कुछ चीजें लिखी हुई है। Practical test shall be of 400 marks, marks, practical test 400 marks का होगा। The merit of BFA will be the sum of marks in theory paper, जो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, and marks in practical test. Practical test will be of two hours, दो घंटे का होगा और इसमें 400 नंबर आपको मिलेंगे। इसमें आपका एप्टीट्यूड और एक्यूमेन चेक किया जाएगा कि आप कितना इमेजिनेशन कर सकते हो, आपकी क्रिएटिविटी, आपका इनोवेशन, ये सब कुछ चेक किया जाएगा। अच्छा, इसके साथ में आपको यहाँ पर ये भी चेक किया जाएगा आपके पास में you know pencils है, कलर्स है, colour pencil, pastel crayons, water colours, poster colours, इनका यूसेज भी हो गया।
अच्छा, अभी यहाँ पर एक और चीज़ देखिए लिखी हुई है, वो ये है, candidates numbering 4 times the intake of BFA courses in each category drawn on the basis of merit of CUET conducted by NTA will be called to appear in the practical test at Varanasi center only. तो यहाँ पे वाराणसी सेंटर पे ही आपको अपीयर होना है। In these courses, marks obtained or rank in the entrance test would not be disclosed in the practical test component is over. याद रखना, ऐसे कोर्स में आपके मार्क्स जो है वो डिस्क्लोज तब तक नहीं किए जाएँगे जब तक आपका प्रैक्टिकल टेस्ट खत्म नहीं हो जाता। For BFA minimum qualifying marks for theory paper will be 35%। आपका मिनिमम 35% आना ही चाहिए। इसके साथ में, अ, फोर्टी, अ, अ, प्रैक्टिकल का मिनिमम जो है वो 45% होगा। The university reserves the right to modify the above minimum qualifying marks. University इसको कभी भी मॉडिफाई भी कर सकती है। ऑल राइट, इसके बाद में आ, आ जाते हैं हम बीपीए पे। बीपीए का भी यही है, परफॉर्मिंग आर्ट्स पहला टेस्ट है आपका और इसमें भी आपका प्रैक्टिकल लगेगा। मैं आपको बता चुकी हूँ कि प्रैक्टिकल, अ, का प्रैक्टिकल आपका BHU में लगने वाला है। शास्त्रीय ऑनर्स जो है इसमें आपका जो सब्जेक्ट है वो संस्कृत होगा, ठीक है। तो संस्कृत में आपको ध्यान में रखना है। अगेन अगर आप, अ, अ, क्लास ट्वेल्थ के बाद अपीयर करें तो क्लास ट्वेल्थ में 50% मिनिमम आपके मार्क्स होने ही चाहिए। तो ये सारे के सारे आपके, आ, you know courses है जो BHU ऑफर करता है। मैंने आपको बता दिया कि आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चूज करने हैं अगर आप इनमें से किसी भी कोर्स को ऑप्ट करना चाहते हो। और eligibility criteria बेसिकली इतना है कि क्लास टेंथ के, क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपके मिनिमम 50% मार्क्स आने चाहिए एंड मैक्सिमम कोर्सेज के अंदर जो आपका क्राइटेरिया है वो ये है कि आपकी उम्र 22 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आप मुझसे पूछोगे कि मैम यहाँ पे सबसे पॉपुलर कोर्सेज कौन से हैं तो मैं आपको बताऊंगी B A honours social sciences में B A L L B एक बहुत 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 अच्छा ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आपका बी ए ऑनर्स आर्ट्स और बी कॉम ऑनर्स जो है ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। अगर हम साइंस की बात करते हैं तो बी एस सी बायोलॉजी भी बहुत अच्छा है, एग्रीकल्चर आपका बी एस सी जो है ये पूरा ही अच्छा है, ठीक है। बीटेक भी आप यहाँ से कर सकते हो। तो बेसिकली जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर कोर्सेज हैं वो आपके बीए और बीए एलएलबी वाले कोर्स है, ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और इनमें मेरे को लगता है आपको भी इनको इंक्लूड करना चाहिए आपके फॉर्म में। अगर आपने इंक्लूड नहीं किया तो don't worry, आप कर सकते हो बाद में। सो दैट्स इट, बिल्कुल खुश कर दिया है हमें BHU ने CUET के अंदर आकर और, अ, एनटीए ने BHU को यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर कर। तो eligibility criteria हमने डिस्कस कर लिया है। ये one of my favourite universities हैं। अगर आपने अभी तक इसे अपने लिस्ट में नहीं डाला है तो डाल दीजिए, it's a very nice university, so ये भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। And that's it for this video. I will see you in the next one. Thank you so much for watching. Bye bye, take care.